दोस्तों बहुत से लोग हैं जो हमारे पास आ नहीं सकते और जो चाहते हैं कि उनका घर बैटे मैं कुछ उनका इलाज बता दूँ तो मैं जनरिक बताऊंगा जनरिक दवाईयों के नाम बताऊंगा आप हो सके तो वहां से ले लेना अगर पॉसिबल हो तो मौस्पव बिवली तो वहीं से मिल जाएंगी नहीं तो आप हमसे संपर करके हमसे भी कोरियर से मंगवा सकते हैं तो उसमें आपको यह फाइदा रहेगा एक तो कम रेट की मिलेंगी और एक आपको जैनूइन प्रड़क्ट मिलने की यह हमारी गरेंटी होगी क्योंकि हम कमपनी से सीधा मंगव तो उसमें कुछ हमें सस्ता भी पड़ता है और प्रड़क्ट भी हमें जैनूर रहें तो बार्केट में बहुत से कमपनी से कोई सबस्टेंडिड कम्पोनी से होती है तो उनके प्रड़क्ट लगाने से कोई एफ्ट नहीं आता हमारे पैसे खर्च हो जाते हैं तो आज मैं तो जो बहुत ही अच्छा पिगमेंट को ठीक करने वाला एक प्रड़क्ट है और ये बहुत ही पावर्फुल होता है नाइसिनमाइट और इसमें जो प्रोडूसिंग के सेल करते हैं तो वही पीगमेंट बनाते हैं वह चैरे के उपर वो ज्यादा एक्टिव हो जाते हैं तो जो बजार में मिलने वाली क्रीम ंघ्र में एक्षी स्टिरोड मिक्ष similar है तो रंका ये शेरे डर्वर नुक्सान में रखे कि जैसे ही आप छोड़ोगे तो आपका चेरा फिर से बलेक हो जाएगा बाद दुबारा से वही शाइया या पिगमेंटेशन या डार्क पिगमेंट्स वह आने शुरू हो जाएंगे तो आपको यू यू विल बी कंपेल्ड तो यूज दोज मेडिसिन अगें अगे उससे क्या फरक पड़ता है अगर हम बहुत ज्यादा लंबे टोर टाइम तक वह उसको लगाएं तो हमारी स्किन थिन आउट होनी चुरू हो जाती है क्योंकि स्टीरोड का पता है कि बाड़ी के ऊपर एक्स्ट्र एफेक्ट नेगटिव साइड एफेक्ट्स होते हैं तो ए अगर हम मैं अगर आपको एक प्रड़क्ट दिखाऊं तो जुरूरी नहीं है कि आप यह प्रड़क्ट खरी दें तो इसमें नायसीनामाइड है साथ में हायलोरानिक एसिड हायलोरानिक एसिड एक स्क्रबिंग एजन्ट का काम काता है जो माइक्रो लेवल के आप उपर दावा एलफा आर्बिटीन है इसमें और जिंक है तो यह सारे आपके चेरे की स्टेबिल्टी बढ़ाते हैं आपके पिगमेंट जो जो भी पिगमेंट आपके पिगमेंटेशन वगरा हो रही है तो उसको यह कम करते हैं काफी हद्त क्योंकि इनका कंभीनेशन ही काफी इस बॉक्स में हमें इस टाइप की एक डिस्पेंसर के साथ यह बॉटल मेलेगी इसका यहां से निकालके हम यूज कर सकते हैं एक दो बुंद लगानी काफी होती है मुझ को अच्छे से फेसवाश से धोके लगानी है और इसका बेस्ट यूज तब है अगर आप इसको हाई इस बॉटाथायन वाले फेसवाश से अप फेसवाश करें और इसके उपर संस्क्रीन जैसे यह नीग्लो जी है चाहे आप इसको लें जाहें ना लें वो मेरा वो कंसर नहीं है इसमें जो इंटरस्ट के हैं इसमें गलुटाथायन है hyloranic acid है जो इसमें भी है और वाइटमिन E है और कोजी कैसिड है कोजी कैसिड हो गया ग्लूटाथायन होगा यह बहुत ही पावर पावर्फुल अंटियोक्सिडेंट्स हैं तो अगर हम इससे शेरा बाश करते हैं तो हमारे चेरी की जो डार्कनेस है वो खतम हो जाती है और इसके इलावा हम यह संस्क्रीन है जो 50 SPF की है इसको यूज करना चाहिए यह जैल बेस्ट संस्क्रीन है इससे आपके चेरे में क्रीम वगरा वो नहीं आएगी और यह नौन कमीडोजनिक है इससे पिंपल वगरा नहीं आते हैं तो यह यूवी बी और ब्रॉड स्पक्ट्रम होती है यूवी बी रेज को बंद करती है और यह नौन ग्रीजी है हाइडरेटिंग है क्योंकि आँ तोर पे दो तरह की संस्क्रीन आती है एक क्रीम बेस्ट आती है यह जैल बेस्ट वाली है और इसका प्राइस मैं अगर बापको बताऊं तो काफी सस्ती है यह आम तोर पे जतनी भी हम मार्केट में संस्क्रीन वग और यह जो जो मैंने आपको पिगमेंट रोधी आपको सीरम बताया है यह सीरम काफी ससता है तून 390 रुपीज में यह सारा आपको मिल जाएगा तकरीबन एक हजार रुपे में आपका यह ट्रिपल कंबिनेशन आपके पास त्यार हो जाएगा जो आपकी पिगमेंटेशन से लड़ने में आपकी मदद करेगा और विदिन फ्यू वीक्स उफ यूजिंग इट कुछ हफते ही इसको यूज करने से आप अपने चेरे में एक अच्छा सा चेंज महसूस करेंगे और इन फैक्ट लोग भी आपको बताने शुरू का देंगे कि आपके चेरे में एफेक्ट आ रहा है तो यह वीजिबल एफेक्ट होगा तो यह जो इंग्रेंटिनिस मैंने बताए हैं यह आप अपनी लोकल मार्किट से भी परचेंज कर स और मेरा नाम मेरा नाम और पता है डॉक्टर शाम संदर गोएल काया कलब लेजर क्लिनिक बठेंडा रोड श्री मुक्ससा पंजाब और मेरा वार्ट्साप कॉंटक नमबर है 9256693566 और सेकेंड नमबर है 8453684636 धन्यवाद